नमस्कार मैं जीशान जावेद आप देखने हैं न्यूस नेटवर्क पुडे रीवा के विश्विद्याले थाना अंतरगत गायत्री महले में आज दुपहर लगभग डेड़ से दो के बीच दो यूबकों ने ज्वैलरी शॉप से दिन धाड़े दो लाग रुपए से ज़्यादा की लूट कर दी जिसका CCTV वीडियो सामने आ गया है जिसके आधार पर पुलिस यूबकों की तलास में जुट गई है दिन धाड़े दो लड़कों ने जिस तरीके से रीवा के विस्वद्याले थाना अंतरकत गायत्री महले में लूट की घटना को अंजाम दिया उसको लेकर हरकम मच गया तब काल मौके पर पुलिस पहुँची पुलिस ने CCTV फुटेज के आधार पर अपनी जाच प्रारम कर दी है इन लड़कों ने पहले इसी तरीके से एक और दुकान में लूट का प्रयास किया लेकिन उसमें उनको कामया भी नहीं मिली जिसके चलते वो गायतरी महले में उस जोलरी शॉप में पहुँचे जहां उस वक्त दुपहर के वक्त महीला अकेली थी अकेली महीला को देखकर दोनों यूवर जोलरी देखने लगे कुछ जोलरीयों को एक बॉक्स में रख पाया जाते जाते पंदरा सु रुपए का एक छोटा आइटम खरीदा और जोलरी का बॉक्स लेकर नौदो ग्यारा हो गए उस बॉक्स में लगभग दो लाक रुपए से आसपास जोलरी मौजूद थी जिसकी शिकायत ततकाल ही दुकान मालिक ने विस्विद्याले थाने में की विस्विद्याले थाने की टीम मौके पर पहुँची और जाच प्रारम कर दी है अकेली महीला को देखा बैठे पहुँच गए दोनों यूवर जिस तरीके से सोची समझी प्लानिंग के तहट दुकान में पहुँचे थे एक एक करके जोलरी का सामान देख रहे थे कुछ जोलरी अलग रख रहे थे जाते जाते पंदरा सो रुपए की एक जोलरी खरीदी दो लाग से जुआता की जोलरी लूट कर फरार हो गए अब पुलिस CCTV फुटेज के आधार प में जुट गई है हमारी टीम ने महिला के पती और पुलिस कप्तान रीवा विवेक सिंग से बात की आईए आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा उन्होंने इस लूट की घटना को लेकर लगए देड़ बजेगी घटना है दो बंदे आये थे हम तो थे नहीं मेडम तो तो सब समान रहा तक वाए अग उठी होगे टाफ्स अगए चार पांच अगउठी थी पांच अगउठी तीन चार टाफ्स थी उनको सवलक करवा है अलग करवाने के माद उसको एक पन्नी मे अगlor सथा ट्रेष अगवा बुगर गवाख कर एक छोटा एटम ज्विक का उसका पीमेंट करने के बाद में तो उसको प्रश पी में में हुझ से हाथ डैके अगर दिक्वार कोने बाता हि है यह पंस जो जेइंट करने के वहां प्रती अपने में प्रते हाथ आपकी पहली हाँ अपने कोई टार्गेट की यही लोग थे आप दूकाना थे हैं यही थे और अभी मुसके से यहां होने के वीस नट पहले वहाँ है क्या लेगा है समान में पाँच अप्रफी ले गया है तीन टाउस ले गया है जी कि अधिए लभक एसे दो बजे एक बच की पचास मिनट में यह सब हुआ है पुलिस को सुचना दिये हैं पुलिस पास गया थे अपुलिस पास गया है थे सुचना देने की मैडम पूर अब लेकि आई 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 अज़न देने तो नहीं नों उनसे क्या बताए कि इतन पुलिस आने को त्यार नहीं हुई नहीं तो उनको फाइयर दिये देगे तक तो नहीं हुआ है यह जानकारी मिली थी कि गायत्री नगर में एक जोहलेस के शौप है वहाँ दो यूवक आए थे और उन्होंने जोहली देखने के बहाने जब थोड़ा सा ध्यान बढ़का उस इसको लेके महाँ से फरार हो गए हैं और जिसके आधार पर फृटेज होगी उनकी पहचान के जाएगी और जो भी इसमें संभ़ होगा प्रियास करके और पहसं पहले पांदर सो को समान नहीं तो पहले इस तरह के एक तो घटना क्रम और हुए हैं यहां पे भी और दूसरे चिलों में भी हुए हैं तो साही चीज़ों को जोड़ा जाएगा और जागर जिस भी चीज से हमको अप्राधिकता पहुजना मदद बिल गी तो सारे संभाव प्यास इसमें किये जाएगा है यहां यह भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और देखते रहें न्यूज नेटवर्क टुडेएं